कब थमेंगे डरावने आंकड़े? कब खत्म होगा जानलेवा कोरोना का संक्रमण? ढहती अर्थव्यवस्था कब पटरी पर लौटेगी? Vaccine बनाने में कौन सा देश मारेगा बाजी? बता रहे हैं ज्योतिषाचार्य Mayank Sharma जी, वो भी सिर्फ Dharm Gyan पर। नमस्कार, Dharm Gyan में एक बार फिर हमारे दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कविता राणा और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह जाने माने ज्योतिषाचार्य Mayank Sharma जी।
धन्यवाद कविता, और Dharm Gyan के सभी दर्शकों को मेरी ओर से बहुत बहुत नमस्कार।
6 महीने से भी ऊपर का वक्त हो गया है, लेकिन जानलेवा कोरोना वायरस लोगों की ज़िंदगी से जाने का नाम नहीं ले रहा है। जी हाँ, भले ही रिकवरी रेट में बढ़ोतरी हुई है, लेकिन दिन पर दिन जो डरावने आंकड़े हैं, जो मौत के आंकड़े हैं, जो संक्रमित मामले हैं, वो बढ़ते ही जा रहे हैं। ऐसे में सवाल उठता है कि एस्ट्रोलॉजिकली आखिरकार कोरोना जैसी वैश्विक महामारी कब जाएगी? इसको लेकर Mayank Sharma जी ने भविष्यवाणी की थी कि 23 सितंबर से पहले पहले Vaccine नहीं आ पाएगी, जो कि सच भी साबित हुई।
जी
तमाम तरह पीएम मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से भी इस बात की अनाउंसमेंट की थी कि भाई 3 Vaccine का ट्रायल चल रहा है अंतिम चरण पे, लेकिन अभी तक नहीं आई। दूसरी तरफ रूस भी एक Vaccine लेकर आए, फिर दूसरी Vaccine लेकर आए, लेकिन मार्केट में अभी भी कोई भी कोरोना से लड़ने वाली ना कोई दवा है पुख्ता और ना ही कोई Vaccine है। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिरकार ये जानलेवा बीमारी जिसके चलते पूरी दुनिया अभी भी त्रस्त है, ये कब ख़त्म होगी? तो मयंक जी, सबसे पहले मैं ये जानना चाहती हूँ कि पहले ये समझना चाहती हूँ कि जब जब कोई भी महामारी देश में आती है, दुनिया में फैलती है, तो उसके पीछे के एस्ट्रोलॉजिकली कारण ज्योतिष शास्त्र में उसे किस नज़रिए से देखा जाता है?
जी। देखिए, कोई भी महामारी जब आती है तो अगर एक ही राशि में 5 या 5 से ज़्यादा ग्रहों का अगर मेल होता है, संयोग बनता है, तो इस तरह की बीमारी या महामारी फैलती है।
जी।
कोई बड़ी आपदा विश्व में आती है या विश्व युद्ध होता है, इस तरह की परिस्थितियां बनती हैं।
हम्म।
अगर आपको याद हो, सभी दर्शक भी इस बात को जानते हैं, पिछले साल जो सूर्य ग्रहण पड़ा था 26 दिसंबर 2019 को, उस दिन धनु राशि में 5-6 ग्रहों का मिलन हुआ था, 5 ग्रहों का मिलन हुआ था। वहाँ बृहस्पति भी वहाँ पर उस समय विराजमान थे, वहाँ पर शनि भी विराजमान थे, वहाँ मंगल भी विराजमान थे, बुध भी थे, शुक्र भी थे।
हम्म।
ऐसे कुछ ग्रहों का संयोग था कि जो एक बड़ा केतु भी वहाँ पर था, जो कि बड़ा एक संकट लेके आ रहे थे।
हम्म।
ये दिखा रहा था कि जो ग्रहण है, इस ग्रहण का असर आने वाले 6 महीने में तो बहुत ज़्यादा पड़ेगा और बड़ी परेशानी, बड़ी विपदा पूरे विश्व पर आएगी।
जी।
अब जैसे आप ये बात समझिए, अगर कोई ग्रहण इतना बड़ा पड़ रहा है तो उसका प्रभाव सिर्फ भारत में ही नहीं पड़ेगा, पूरे विश्व पर उसका असर पड़ना था।
हम्म।
तो वही उस ग्रहण का प्रभाव पूरे विश्व में पड़ा। और गुरु और केतु की युति जब धनु राशि में होती है और मूल नक्षत्र में होगी, मूल नक्षत्र क्योंकि हम कहते हैं कि मूल नक्षत्र में जब गुरु केतु की युति होगी तो बीमारी बढ़ती है, महामारी, परेशानी, इस तरह की दिक्कतें बढ़ती हैं। और अभी भी ये दोनों ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं और 23 सितंबर के बाद ये दोनों ग्रहों की जो युति है वो टूट जाएगी, क्योंकि उस दिन गुरु राशि परिवर्तन नहीं करेंगे, उस दिन केतु राशि परिवर्तन कर जाएंगे।
हम्म। जी।
केतु मूल नक्षत्र को छोड़ देंगे, धनु राशि को छोड़ के वृश्चिक में आ जाएंगे।
हम्म।
तो ये परिस्थितियां धीरे धीरे बदलनी शुरू हो जाएंगी और हालात देश और दुनिया के धीरे धीरे बदलने शुरू हो जाएंगे।
हम्म।
इसलिए जब तक मूल नक्षत्र से केतु नहीं जाएंगे, जब तक ना तो कोई पूरी तरीके से सही Vaccine आ पाएगी, ना वो टेस्ट में सफल हो पाएगी और ना ही ये बीमारी ढंग से पूरी तरीके से जा पाएगी।
हम्म।
आप देख रहे हैं किसी जगह बीमारी ज़्यादा फैल रही है, कुछ क्षेत्रों में बीमारी कम है।
हम्म। मयंक जी, क्या समझे 23 सितंबर के बाद भारत में, देश दुनिया में क्या क्या बड़े बदलाव आ सकते हैं?
देखिए, 23 सितंबर के बाद जैसे ही ये गुरु केतु की युति समाप्त होगी, उसके बाद धीरे धीरे देश दुनिया से ये बीमारी जो है ये इसका नाम और निशान अपने आप धीरे धीरे मिट जाएगा।
हम्म।
और इस दौरान आप देखेंगे कि अक्टूबर नवंबर के दौरान ही कोई ना कोई Vaccine भी अच्छी आ जाएगी और सक्सेसफुल भी जाएगी।
हम्म।
और जिन लोगों को ये रोग आगे बढ़ेगा वो Vaccine देने के बाद वो लोग जल्दी ठीक हो जाएंगे।
हम्म।
अभी भी अगर इसकी मारक क्षमता देखें तो कोरोना की इस समय इंटेंसिटी इसकी काफ़ी वीक हो चुकी है, क्योंकि जैसे जैसे नक्षत्र जो है समय नज़दीक आ रहा है परिवर्तन का, केतु के परिवर्तन का, तो डिग्रीज भी इस समय 1 डिग्री के आसपास केतु है और 23 सितंबर को ये बिल्कुल अपने वक्री गति से चलकर वृश्चिक राशि में 29 डिग्री पे चला जाएगा।
जी। हम्म। हम्म।
तो कहना चाहिए कि धीरे धीरे जैसे उस ओर बढ़ता चला जाएगा वैसे वैसे ये महामारी बीमारी कम होती चली जाएगी और एक समय के बाद आपको इससे निजात भी निश्चित रूप से मिलेगी। जैसे बीमारी आई है, देखिए वायरस, कोई भी वायरस किस तरह से फैलता है, जब कोई ग्रह नक्षत्र खराब चलते हैं तभी अशुभ घटना होती है।
जी।
अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में अगर हम ज्योतिष और रोग को जोड़ के देखें, ज्योतिष और रोग का क्या संयोग है, आप ऐसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को राहु शनि केतु की दशा आ जाए और वो कुंडली में 6, 8, 12वें भाव में बैठे हैं या केतु के साथ युति में है, तो समझिए कि आपको बीमारी हो जाएगी और जब तक वो दशा रहेगी तब तक व्यक्ति बीमार रहेगा।
हम्म।
इसी तरह इस समय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो महामारी फैली है, एक बहुत ही खराब समय से पूरा विश्व गुजरा है। उस दौर में दिसंबर में बहुत ही अशुभ योग ग्रहों के थे, जिसके चलते ये महामारी फैली है। और जब तक ये योग समाप्त नहीं होगा तब तक तो ये महामारी पूरी तरीके से समाप्त नहीं होगी। उसके बाद धीरे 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 ये समाप्त होती चली जाएगी।
कोरोना के खिलाफ Vaccine बनाने की होड़ में दुनिया के तमाम ताकतवर मुल्क शामिल हैं, जिसमें भारत भी इस रेस में है, America भी है, चीन भी है, रूस भी है। क्या लगता है मतलब अगर एक अंदाज़ा आपसे जानने की कोशिश करें ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कि कौन सा देश Vaccine पहले बना पाएगा?
देखिए, जो इस हिसाब को लग रहा है, मुझे लग रहा है कि India में Vaccine जल्दी ईजाद हो जाएगी और Russia भी इस और अच्छी Vaccine बनाने की ओर है।
हम्म। जी।
इन दोनों देशों की तरफ से जल्दी खुशखबरी मिल सकती है कि Vaccine का ट्रायल भी हो जाएगा लोगों के ऊपर और बढ़िया तरीके से ये Vaccine मार्केट में आएगी और जल्दी से जल्दी असर दिखाएगी।
हम्म। हम्म।
अब आप देखेंगे कि 23 सितंबर के बाद जो भी ट्रायल होगा इस Vaccine का, जो भी टेस्ट होगा, वो धीरे धीरे सकारात्मक जाएगा, पॉजिटिव जाएगा, क्योंकि जो लोग ट्रायल बना रहे हैं, जो लोग Vaccine बना रहे हैं, उनको भी इसका रास्ता, उसका फॉर्मूला मिल जाएगा, जिसकी वजह से ये बहुत अच्छी और इफ़ेक्टिव आपको इसकी Vaccine मिल जाएगी।
हम्म। मैं ये जानना चाहती हूँ कि कोरोना से जो आम इंसान का जो जीवन था, जितना प्रभावित हुआ है, लोगों की जो ज़िंदगी है वो आखिरकार पटरी पर कब तक लौट पाएगी और देश की अर्थव्यवस्था कब तक बूस्ट हो पाएगी?
देखिए, अर्थव्यवस्था आगे बढ़ने में थोड़ा समय अभी लगेगा, क्योंकि इस समय जो ग्रह स्थिति चल रही है और अगले वर्ष भी जो 22 अगर हम तारीख से बात करें नवंबर से, गुरु नीच की राशि में आ जाएंगे, उसके बाद भी थोड़ा सा मार्केट जो है, इंटरनेशनल मार्केट जो है, उतार चढ़ाव बना रहेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मुझे लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय मार्केट को संभलने में भी 1 से 1.5 साल का समय लगेगा।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि एकदम कोई ये छूमंतर हो जाएगा, बीमारी अगर चली भी गई तो मार्केट तेज़ी से स्टेबल हो जाएगी, लेकिन 1 से 1.5 साल तक आप मान के चलिए कि मार्केट में अभी उठापटक बनी रहेगी।
हम्म।
लेकिन India में स्थिति जो है, मैं देख रहा हूँ, वो नवंबर से मेरे को बेहतर होती हुई नज़र आ रही है। उसके बाद हमारे देश में आर्थिक स्थिति मजबूत होगी और देश काफ़ी तरक्की की ओर भी जाता हुआ नज़र आ रहा है।
चलिए, तो ये थे हमारे साथ Mayank Sharma जी, जिनसे हमने जाना कि 23 सितंबर के बाद कोरोना जैसी वैश्विक महामारी से हमें निजात मिल सकता है, एक बड़ी राहत मिलने की उम्मीद है। इसी के साथ मुझे और Mayank Sharma जी को दीजिए इजाज़त, लेकिन जाते जाते हमेशा मैं अपने दर्शकों को याद दिला देती हूँ, अगर आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना है, ज्योतिष शास्त्र से संबंधित किसी विषय के ऊपर जानना है या कोई भी परेशानी है, तो बेझिझक स्क्रीन पर दिख रहे इस नंबर के जरिए आप मयंक जी से डायरेक्ट संपर्क भी कर सकते हैं।
बिल्कुल,
और इसी के साथ हम दोनों को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।